Hello everyone, welcome to Magnet Brains. हमारा आज का इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है rational numbers और हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं NCERT solution वन फर्स्ट एक्सरसाइज है 9.1। तो NCERT बुक में ये जो Chapter है ये नाइन्थ Chapter है 9.1। ध्यान से देखिएगा इसका पहला क्वेश्चन क्या है, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट Chapter है, ठीक है, अच्छे से समझना क्वेश्चंस को। क्या list five rational numbers between. अब देखो क्वेश्चन कैसे आएगा आपके सामने। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे इन्होंने दो रैशनल नंबर दे दिए हैं और आपसे उन्होंने बोला है कि माइनस वन और जीरो के बीच में पांच रैशनल नंबर बताने हैं। तो ये माइनस वन और जीरो के बीच में पांच रैशनल नंबर बताने के लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले आप इनको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करिए। देखो zero by one and minus one by one. अगर आपको नंबर लाइन दिख रही है तो नंबर लाइन पे ध्यान देना, नंबर लाइन पे भाई ये था जीरो, ठीक है, जीरो के इधर कहीं पे लाई करेगा पहला number minus one by one और यहां पे ये जीरो बाय वन। अब इसके इस छोटे से यूनिट के बीच में आप लोगों को और नंबर बताने हैं। तो देखो नंबर लाइन के थ्रू तो हम नहीं करेंगे, मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं कि आप क्या करो, इसके डिनोमिनेटर्स को बढ़ाना चालू करो। बढ़ाना चालू करो मतलब आप और यहां पे इक्विवेलेंट रैशनल नंबर बनाइए, मतलब वन को और आगे मल्टीपल से मल्टीप्लाई करिए। देखो पांच रैशनल नंबर पूछे तो क्या मैं minus one upon one into six कर दूं, और यहां पे जीरो बाय वन है तो डिनोमिनेटर में क्या मैं वन इंटू सिक्स कर दूं। जब मैंने डिनोमिनेटर में वन इंटू सिक्स किया तो ऊपर भी मुझे इंटू सिक्स करना पड़ेगा। ऐसे ही यहां पे जब डिनोमिनेटर में वन इंटू सिक्स किया तो मुझे न्यूमरेटर में भी सिक्स का मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा। यहां पे ध्यान देना ये चीज क्या हो जाएगी, ये हो जाएगी माइनस सिक्स बाय सिक्स और ये क्या हो जाएगा जीरो इंटू सिक्स तो जीरो ही होता है, तो ये हो जाएगा जीरो बाय सिक्स। अब ध्यान देना, देखो जीरो बाय सिक्स से लेके इधर तक कितने रैशनल नंबर दिख रहे हैं आपको। देखो minus one by six, minus two by six, minus three by six, minus four by six and minus five by six. आपको दो नंबर्स के बीच में पांच rational numbers बोले थे उन्होंने बताने के लिए, तो वो देखो पांच rational numbers हमने निकाल दिए, वो पांच rational numbers ये आ गए आपके सामने। जीरो बाय सिक्स के इधर, मतलब नंबर लाइन पे अगर जीरो बाय सिक्स कोई एक रैशनल नंबर है, उसके इस साइड यहां पे देखो क्या होगा, ये हो जाएगा minus one by six, minus two by six, minus three by six, minus four by six minus five by six and minus six by six तो था ही हमारा। तो ये रहे पांच rational numbers. अब जब ये पांच rational numbers आप टीचर को दिखाएंगे तो आपको कोशिश ये करनी है कि आप इनको स्टैंडर्ड फॉर्म में दिखाओ, ठीक है। या तो स्टैंडर्ड फॉर्म में दिखाओ या ऐसे भी लिख कर आ जाओगे तो मार्क्स नहीं कट होने वाले। देखो minus one by six already अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में, माइनस टू बाय सिक्स को मैं लिख सकता हूं माइनस वन बाय सिक्स के बाद माइनस टू बाय सिक्स को मैं लिख सकता हूं minus one by three, minus three by six को मैं लिख सकता हूं minus one by two standard form, minus four by six को मैं लिख सकता हूं minus two by three, minus five by six already अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में है। तो ये वो पांच rational numbers हैं जो कि लाई करते हैं जीरो, माइनस वन एंड जीरो के बीच में। ये देखिएगा, आप लोगों को समझ आ रहा होगा मैं क्या कर रहा हूं। तो आप इसका जो आंसर देंगे वो आंसर क्या देंगे, आप लिखेंगे the five rational numbers are minus one by six, minus one by three, minus one by two, minus two by three, minus five by six in between minus one and zero. तो ये हुआ करने का तरीका फर्स्ट पार्ट को। दूसरा पार्ट ध्यान देना क्या था, minus two and minus one. तो minus two and minus one के बीच में कितने पांच rational number बताने, कैसे बताओगे आप? चलो इसको भी करके देखते हैं। यहाँ पे देखिएगा सेकंड पार्ट में जो हमें नंबर दिया है वो दिया minus two and minus one. तो माइनस टू बाय वन लिख दूं और माइनस वन बाय वन लिख दूं। अब इनके बीच में पांच rational number बताने, दोनों के डिनोमिनेटर को सिक्स से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये सिक्स हो जाएगा और ये सिक्स हो जाएगा। ऊपर भी सिक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेल्व, तो माइनस ट्वेल्व बाय सिक्स, और यहां पे ये सिक्स से मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा माइनस सिक्स बाय सिक्स। अब आप काउंट करो, पांच rational number मिलेंगे आपको। देखो माइनस सिक्स बाय सिक्स के इधर माइनस ट्वेल्व बाय सिक्स की तरफ जाना है आपको, तो ये हो जाएगा minus seven by six, minus eight by six, minus nine by six, minus ten by six and minus eleven by six. ये हैं वो पांच rational numbers, क्लियर है। और इनका स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगा, minus seven by six already standard form में, minus eight by six, minus eight by six का क्या होगा, two into four, two into three, मतलब minus four by three. Standard form में कन्वर्ट करके आंसर दे दो या ऐसे ही लिखकर आ जाओ, टीचर मार्क्स नहीं काटने वाली। ये है आपका क्या, पांच rational numbers in between minus two and minus one. तो ये था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट और ये है क्वेश्चन नंबर वन का second part. Question number third अब हम लोग देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड में मुझे क्वेश्चन दिया है minus four by five and minus two by three के बीच में मुझे पाँच Rational Number बताने हैं, और क्योंकि इनका डिनोमिनेटर डिफरेंट दिया है, एक का फाइव दिया है, एक का थ्री दिया है, तो पहले तो इन दोनों के डिनोमिनेटर को सिमिलर करो। सिमिलर करने के लिए आपको फाइव और थ्री का एलसीएम लेना है, तो एलसीएम ऑफ डिनोमिनेटर्स, और वो आएगा क्या, फिफ्टीन। ठीक है, अब माइनस फोर बाय फाइव को फिफ्टीन करने, करना है और माइनस टू बाय थ्री को भी आपको फिफ्टीन करना है। तो minus four by five, five को फिफ्टीन करने के लिए थ्री का मल्टीप्लीकेशन किया होगा, इसलिए माइनस फोर इंटू थ्री लिख देंगे यहाँ पे। और यहाँ पे थ्री को फिफ्टीन बनाने के लिए फाइव का मल्टीप्लीकेशन किया होगा तो ऊपर लिखेंगे minus two into five. Clear है? अब ये क्या हो गया आपका Rational Number क्या बन गया, इक्विवेलेंट Rational Number क्या आ गया, ये आ गया माइनस ट्वेल्व बाय फिफ्टीन और यहां पे आ गया माइनस टेन बाय फिफ्टीन। अब ध्यान देना प्रॉब्लम क्या है, माइनस टेन बाय फिफ्टीन और माइनस ट्वेल्व बाय फिफ्टीन के सेंटर में सिर्फ माइनस इलेवन बाय फिफ्टीन लाई करता है, बट आपको तो पाँच Rational Number चाहिए थे। इस कारण आप क्या करेंगे, आप अब इसको और आगे मल्टीप्लाई करेंगे। और आगे सर हम कैसे मल्टीप्लाई करें, तो चलो ध्यान देते हैं इसको भी। देखो आ, मैं इसको मल्टीप्लाई कर देता हूं थ्री से, अगर दोनों के डिनोमिनेटर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिए तो देखो minus twelve into three upon fifteen into three, और यहां पे हो जाएगा minus ten multiplied with three upon fifteen into three. तो ये क्या बन जाएगा fraction, minus twelve into three is minus thirty six upon forty five, minus thirty upon forty five. तो माइनस थर्टी से माइनस थर्टी सिक्स, देखो दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, माइनस थर्टी से लेके माइनस थर्टी सिक्स तक आपको क्या पाँच Rational Number मिल रहे हैं। ध्यान देना, पहला Rational Number क्या होगा, minus thirty one upon forty five, अगर मैं उधर से इधर चलता हूं, minus thirty two upon forty five, minus thirty three upon forty five, minus thirty four upon forty five and minus thirty five upon forty five. तो ये है आपके वो पाँच Rational Number जो लाई करते हैं minus four by five and minus two by three के मिडिल में।
तो ये हमने निकाले पांच, कैसे निकालेंगे? अगर दस निकालने को दे दे तो और मल्टीपल्स बढ़ाते जाओ, आपको इक्विवेलेंट rational numbers करता जाना है, मतलब और आगे मल्टीप्लाई करता जाना है। तो ये होता है पूरा सॉल्व करने का तरीका। आपके सामने था क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट। अगर आप चाहें तो इस चीज को आप आ, उनके ए, किस फॉर्म में दे सकते हैं, स्टैंडर्ड फॉर्म में भी टीचर को दे सकते हैं। तो minus thirty one by forty five, minus thirty two by forty five already standard form में, minus thirty three by forty five ये हो जाएगा minus eleven by fifteen, minus eleven by fifteen. तो आप स्टैंडर्ड फॉर्म में आंसर दे दो, नहीं तो ऐसे ही लिख कर आ जाओ, ये भी सही है देने का तरीका, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन कैसे करना है। क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट, क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट क्या दिया है, यहां पे नंबर दिया है minus one by two and two by three. अब देखो दोनों के डिनोमिनेटर डिफरेंट है, तो पहले तो दोनों के डिनोमिनेटर को सिमिलर करो, तो हम यहां लिखेंगे एलसीएम ऑफ डिनोमिनेटर और वो होगा सिक्स। तो इसका मतलब minus one multiplied with three और two multiplied with three, six बनाना है हमें डिनोमिनेटर को। यहां पे होगा टू इंटू टू एंड यहां पे होगा थ्री इंटू टू, ठीक है। इंटू टू करेंगे तो ही सिक्स बनेगा, टू ही का मल्टीप्लीकेशन ऊपर करना पड़ेगा, ये हो जाएगा माइनस थ्री बाय सिक्स और ये हो जाएगा फोर बाय सिक्स। पहले चेक करो इनके बीच में क्या पांच rational number आ रहे हैं। फोर बाय सिक्स एक पॉजिटिव Rational Number है और माइनस थ्री बाय सिक्स एक नेगेटिव Rational Number है। नंबर लाइन पे ये जीरो से दूर लाई करता है और ये पॉजिटिव साइड में जीरो से दूर लाई करता है। ये बड़ा नंबर है, छोटा नंबर है, ठीक है। अब फोर बाय सिक्स से इधर चलते हैं तो आप ध्यान देंगे ये आएगा three by six, two by six, one by six, zero by six and minus one by six. एक दो तीन चार पांच, पांच Rational Number हो गए। और इधर और आएंगे तो एक माइनस टू बाय सिक्स भी है और माइनस थ्री बाय सिक्स फिर उसके बाद आएगा। तो अब हम, मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूं, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि आपने four by six reference point पकड़ा उधर जाने के लिए, तो ये पांच Rational Number आपने दे दिए। अगर मैं reference point minus three by six पकड़ता तो मैं इधर से पांच नंबर दे सकता था, टीचर कट नहीं करती। तो हो सकता है आपका और आपके फ्रेंड का आंसर दोनों का डिफरेंट आए, हो सकता है NCERT में पीछे बुक में आंसर डिफरेंट दिया हो, उन्होंने डिनोमिनेटर को सिक्स ना बनाते हुए और बड़ा नंबर बनाया हो। तो rational numbers कितने भी हो सकते हैं, इन्फिनाइट rational numbers हो सकते हैं, ठीक है।
इन दोनों के बीच में भी कई rational numbers हो सकते हैं, तो आंसर डिफरेंट हो सकता है इस क्वेश्चन में। ये अकेला ऐसा क्वेश्चन है इस पूरी बुक में जहां पे टीचर आपको मार्क्स देगी, बट मेथड ये यूज करना है, कॉमन डिनोमिनेटर बना के इक्विवेलेंट Rational Number बना के आपको न्यूमरेटर को कंपेयर करना है दोनों न्यूमरेटर को आपस में, और आपको उनके बीच में पांच बताने हैं। अगर किसी का आंसर है sir minus two by six, minus one by six, zero by six, तो ये भी आंसर सही आ रहा है। आप इधर से ऐसे भी मूव कर सकते हैं, मैं ऐसे मूव करके आपको आंसर बता रहा हूं, ठीक है, क्लियर है। तो यहां पे हमने क्वेश्चन नंबर वन एक्सरसाइज 9.1 का खत्म। तो अब क्वेश्चन नंबर टू में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर टू बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी देखिएगा। Write four more rational numbers in each of the following patterns. अब देखो एक पैटर्न चल रहा है यहाँ पे, वो पैटर्न है किसका, आप अगर ध्यान से देखें तो देखो पहले नंबर में ऐसा मैंने क्या किया कि मेरा नेक्स्ट जो आया नंबर वो माइनस सिक्स बाई टेन आया, फिर आया माइनस नाइन बाई फिफ्टीन, फिर आया माइनस ट्वेल्व बाई ट्वेंटी। तो पहले नंबर, मतलब पहले नंबर में अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जो मैंने पढ़ाया था, इक्विवेलेंट Rational numbers, यहाँ पे वो वाले चीज चल रही है, इक्विवेलेंट Rational numbers चल रहा है। इसको देखना, माइनस थ्री बाई फाइव के साथ जब मैंने मल्टीप्लाई किया होगा ऊपर नीचे टू को, तो इसने दिया minus six by ten. Clear है? अब माइनस सिक्स बाई टेन आ गया। अब माइनस थ्री बाय फाइव में ही अगर मैंने इंटू थ्री ऊपर नीचे किया होगा तो ये फ्रैक्शन आया होगा माइनस नाइन बाय फिफ्टीन, ये रहा आपका सेकेंड वाला फ्रैक्शन। ऐसे ही माइनस थ्री बाय फाइव में अगर मैंने मल्टीप्लाई किया होगा किसको, माइन थ्री के बाद मैंने लिया होगा फोर, तो इक्विवेलेंट फ्रैक्शन देखना, कुछ नहीं, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन ही बता रहा हूं मैं, ये है माइनस ट्वेल्व बाय ट्वेंटी, ये रहा आपका। तो इसका मतलब माइनस थ्री बाय फाइव के साथ और आगे के नंबर्स मल्टीप्लाई होते जा रहे हैं, मतलब factors equivalent factor equivalent rational numbers बनते जा रहे हैं। तो माइनस थ्री बाय फाइव का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बताने हैं और चार, और आगे के चार बताने के लिए आप क्या करोगे, आप करोगे माइनस थ्री बाय फाइव के साथ मल्टीप्लाई ऊपर नीचे फाइव कर दो। ऐसे ही माइनस थ्री बाय फाइव के साथ आप मल्टीप्लाई करोगे ऊपर नीचे सिक्स को कर दो। माइनस थ्री बाय फाइव के साथ आप मल्टीप्लाई करोगे ऊपर नीचे सेवन बाय सेवन को, ठीक है। तो ये आ गया तरीका क्या, इक्विवेलेंट Rational Number बनाने का। तो ये आ गया आपका माइनस फिफ्टीन बाय ट्वेंटी फाइव, यहां पे आएगा क्या माइनस एटीन बाय थर्टी, यहाँ पे क्या आएगा? Minus twenty one upon thirty five. तो ये तीन मैंने बताया आपको, अब आप एक खुद निकालिए। कैसे निकालोगे? माइनस थ्री बाय फाइव के साथ क्या मल्टीप्लाई करोगे? जल्दी कमेंट बॉक्स में बताओ। यस, सही बता रहे हो, एट। ठीक है, एट आएगा। तो माइनस थ्री बाय फाइव के साथ एट बाय एट जब आप करेंगे तो ये आपका आ रहा होगा क्या, माइनस थ्री बाय फाइव के साथ एट बाय एट जब हमने मल्टीप्लाई किया होगा तो ये आया होगा माइनस ट्वेंटी फोर अपॉन फोर्टी। तो ये हुए टोटल चार rational numbers बच्चों। ऐसे ही आप इस केस में बता सकते हो। देखो आपको क्या दिया, आपको दिया माइनस वन बाय फोर, फिर आपको दिया माइनस टू बाय एट, एक आपको दिया माइनस थ्री बाय ट्वेल्व। तो यहाँ पे क्या पैटर्न चल रहा है देखो, into two by two into three by three ऐसे ही करके आया होगा ना। माइनस वन बाय फोर के साथ जब मैंने मल्टीप्लाई किया ऊपर नीचे टू और टू को, तो ये आया होगा माइनस टू बाय एट, ये रहा। फिर आया होगा माइनस वन बाय फोर के साथ जब मैंने मल्टीप्लाई किया होगा किसको, थ्री बाय थ्री को, तो ये आया होगा माइनस थ्री बाय ट्वेल्व। ऐसे ही आगे के चार और बताने हैं तो वो हो जाएगा minus four by four, minus one by four के साथ फोर बाय फोर मल्टीप्लाई कर दो तो ये आएगा माइनस फोर बाय सिक्सटीन। तो एक number minus four by sixteen आया। आगे का नंबर क्या आएगा, आगे का नंबर आएगा sir minus one by four के साथ आप मल्टीप्लाई कर दो फाइव बाय फाइव को, माइनस वन बाय फोर के साथ आप मल्टीप्लाई कर दो सिक्स बाय सिक्स को, माइनस वन बाय फोर के साथ आप मल्टीप्लाई कर दो सेवन बाय सेवन को, आ जाएगा आंसर। तो ये आ जाएगा माइनस फाइव बाय ट्वेंटी, ये आएगा minus six by twenty four और ये आएगा minus seven by twenty eight. तो ये रहे वो चार rational numbers जो इसके आगे उन्होंने आपसे डिमांड किया था। तो क्वेश्चन नंबर टू भी हमने देख लिया, इसके दो सब पार्ट हमने देख लिए, इसके दो और सब पार्ट है इस बुक के अंदर, NCERT के अंदर, वो भी हम कवर अप करते हैं। चलो क्या है, write four more rational numbers in each of the following pattern. बताइए, देखो क्या पैटर्न दिया, माइनस वन बाय सिक्स। तो माइनस वन बाय सिक्स के साथ जब मैंने ऊपर नीचे टू किया, माइनस वन बाय सिक्स के साथ जब मैंने ऊपर नीचे थ्री को मल्टीप्लाई किया, तो यहाँ क्या आ रहा है, ये आ रहा है माइनस टू बाय ट्वेल्व, ये दिख रहा है आपको। ये आ रहा है माइनस थ्री बाय एटीन, ये दूसरा वाला भी दिख गया आपको। माइनस वन बाय सिक्स के साथ जब मैंने मल्टीप्लाई किया होगा फोर बाय फोर को, तो ये आया होगा minus four by twenty four, ये दिख गया आपको। ठीक है, फोर बाय माइनस ट्वेंटी फोर का मतलब क्या है, नेगेटिव साइन ऊपर है, यहाँ पे नेगेटिव साइन का मतलब क्या है, नेगेटिव साइन ऊपर है, यहाँ पे नेगेटिव साइन का मतलब क्या है, ये ऊपर है। लेकिन हमें इसके कंटिन्यूएशन में आंसर देना है, तो हम आंसर क्या देने वाले हैं, ध्यान देना।
चार आंसर क्या आएंगे? माइनस वन अपॉन सिक्स के साथ आप मल्टीप्लाई करिए five by five, minus one by six के साथ आप मल्टीप्लाई करिए six by six, minus one by six के साथ आप मल्टीप्लाई करिए सेवन बाय सेवन, और माइनस वन बाय सिक्स के साथ आप मल्टीप्लाई करिए एट बाय एट। तो क्या आया देखो, ये आया minus five by thirty, minus six by thirty six, minus seven by forty two and minus eight by forty eight. But ये हमारा आंसर नहीं है। अगर ये आंसर लिखकर आओगे टीचर काट देंगे। आपको ये सीरीज फॉलो करनी है। तो इस सीरीज के मुताबिक जो आगे का नंबर होगा वो होगा, यहां पे कॉमा, वो होगा five by minus thirty. Negative sign नीचे लगा के आंसर देना क्योंकि सीरीज ऐसी चल रही है, ठीक है। Five by minus thirty, six by minus thirty six, ठीक है। नेक्स्ट आंसर होगा seven by minus forty two, next answer होगा एट बाय माइनस फोर्टी एट। तो ये सीरीज जो फॉलो हो रही है हमें वो सीरीज को कंप्लीट करना है, और वही लिखा है write four rational numbers in each of the following pattern. Pattern ये चल रहा है तो हमारा आगे का जो आंसर होगा वो भी ये वाला पैटर्न होगा। ये आंसर होगा सिक्स बाय माइनस थर्टी सिक्स और ये होगा five by minus thirty. Pattern ये फॉलो हो रहा है, तो इस पे ध्यान देना। कई बच्चे कहते हैं सर आपने ऐसे बताया, हम ऐसे लिखकर आए आंसर, लेकिन टीचर ने हाफ मार्क्स काट दिए। वो इसलिए काटे क्योंकि आपने पैटर्न को फॉलो नहीं किया। पैटर्न में नीचे डिनोमिनेटर में नेगेटिव साइन था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसे ही है, इसी क्वेश्चन नंबर टू का फोर्थ पार्ट। देखो पहला नंबर दिया है टू बाय थ्री। इस टू बाय थ्री में माइनस टू बाय थ्री में इन्होंने देखो किस चीज का मल्टीप्लीकेशन किया है। इन्होंने इसमें minus one upon minus one का मल्टीप्लीकेशन किया, तो पैटर्न क्या आया, ये हो गया टू बाय माइनस थ्री। अब माइनस टू बाय थ्री में इन्होंने ऊपर नीचे माइनस टू और माइनस टू का मल्टीप्लीकेशन किया है, तो ये हो गया तुम्हारा कितना, फोर बाय माइनस सिक्स। ऐसे ही इन्होंने माइनस टू बाय थ्री मतलब पहले ही नंबर में इन्होंने negative minus three by minus three का मल्टीप्लीकेशन किया, तो ये हो गया six by six by minus nine. अब तुम्हें क्या करना है, तुम्हें पैटर्न फॉलो करना है, तो तुम कैसे करोगे, तुम माइनस टू बाय थ्री पहला नंबर तो वही लोगे, इन्होंने into one into two into three into minus one into minus two into minus three, तुम्हारा नेक्स्ट पैटर्न होगा माइनस फोर ऊपर नीचे, ठीक है। तो ये आ जाएगा एट बाय क्या माइनस ट्वेल्व। तो इसके बाद नेक्स्ट नंबर क्या आएगा, ये आएगा एट बाय माइनस ट्वेल्व। चार बताने हैं, एक हम बता चुके हैं। नेक्स्ट क्या होगा, ध्यान देना, नेक्स्ट होगा माइनस टू बाय थ्री के साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे Minus five by minus five, minus two by three के साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे minus six by minus six, minus two by three के साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे minus seven by minus seven. तो ये देखो एक बता दिया, बाकी तुम लोग बताओ क्या आएगा। ये आएगा sir ten by minus into minus plus होता है तो टेन बाय माइनस फिफ्टीन। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेल्व बाय माइनस एटीन, और टू इंटू सेवन होता है फोर्टीन, तो plus fourteen upon negative twenty one. तो ये देखो ये हैं आगे के नंबर्स। पैटर्न फॉलो हुआ तो पैटर्न फॉलो करना है तुम्हें, वो पैटर्न को पकड़ना है। क्लियर है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिया है। क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या दिया है, यहां पे इन्होंने बोला है give four rational numbers equivalent to, ऐसे चार रैशनल नंबर बताओ जो माइनस टू बाय सेवन के इक्विवेलेंट हो। ठीक है, तो आप वो चार नंबर कैसे बताओगे, इंटू टू बाय टू कर दो, minus two by seven into three into three कर दो ऊपर नीचे, फिर minus two by seven into four into four कर दो ऊपर नीचे, और minus two by seven into five upon में और नीचे डिनोमिनेटर में आ जाएगा आंसर। ये आ जाएगा माइनस फोर बाय फोर्टीन, ये आएगा minus six by twenty one, ये आएगा minus eight by twenty eight, और ये आ जाएगा कितना, minus ten by thirty five. तो ये रहे वो चार इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बच्चों। क्लियर है? तो चार इक्विवेलेंट फ्रैक्शन आपको पता होने चाहिए, ये आपके सामने है। आगे ध्यान देते हैं, नेक्स्ट रैशनल नंबर है फाइव बाय माइनस थ्री। चार इक्विवेलेंट बताने हैं, अपॉन में इंटू टू इंटू टू कर दो, five upon minus three into three into three कर दो। अब तुम्हें समझ आ गया होगा, five upon minus three into four into four कर दो। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना, तो वर्ड से अब तुम लोग बहुत अच्छे से इंट्रोड्यूस हो गए हो। ये तुम्हारा आंसर आया होगा टेन बाय माइनस सिक्स, ये तुम्हारा आंसर आया होगा फिफ्टीन अपॉन माइनस नाइन, और ये तुम्हारा आंसर आया होगा twenty upon minus twelve. Next number आप निकाल लेंगे फोर बाय नाइन का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। अब आप लोग बताइए, इतने अपन ने कर लिए, इसके आगे के आप बताइए। ठीक है, आप लोग कैलकुलेट करो, NCERT से आंसर को क्रॉस चेक करो। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में देखना क्या दिया है, ड्रॉ द नंबर लाइन। ये अच्छा क्वेश्चन है, दो मार्क्स में पक्का आएगा। Draw the number line and represent the following rational numbers on it. अब देखो यहां पे थ्री बाय फोर दिया है, न्यूमरेटर जो है वो छोटा है उसके डिनोमिनेटर से, सिंपल सी नंबर लाइन बनेगी।
पॉजिटिव Rational Number दिया है तो जीरो और तुम्हारा सारा काम पॉजिटिव साइड में होगा, तो ये पॉजिटिव Rational Number की साइड है और ये नेगेटिव Rational Number की साइड है। रूलर और पेंसिल का यूज करना, मेरी लाइन यहाँ पे टेढ़ी दिख रही है, आप लोगों को अपने यहाँ पे स्केल और पेंसिल से इक्वल मार्किंग करनी है। जीरो के इस साइड देखो माइनस वन माइनस टू है, ठीक है, बट जीरो के इधर थोड़ी दूरी पे आप लेंगे पॉजिटिव वन। आपको जब भी न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होगा आपको हमेशा ऐसे काम करना है। जीरो से वन वाला जो पार्ट है ये चार पार्ट में डिवाइड होगा, एक दो तीन और चार, एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट और चार यूनिट। जीरो टू वन मैंने डिवाइड कर दिया। अब जीरो से काउंटिंग करो, ये जीरो से पहला पार्ट कितना आया, जीरो से पहला पार्ट आया तुम्हारा वन बाय फोर, दूसरा पार्ट कितना आया, ये आया टू बाय फोर, और तीसरा पार्ट कितना आया, ये आया थ्री बाय फोर। तो फाइनली मेरा आंसर क्या था, थ्री बाय फोर ही तो मुझे देना था, तो ये मैंने दे दिया, ए मार्क कर दिया। And A is showing what, A is showing three by four. A के बाद नेक्स्ट यूनिट क्या दिखा रहा है, ए के बाद जो नेक्स्ट यूनिट है वो दिखा रहा है वन, और वन का मतलब क्या है, यहां पे एक्चुअल में आता फोर बाय फोर, तो फोर बाय फोर ही तो इक्वल टू वन है, तो four by four is equals to one. तो ये आप लोगों की नंबर लाइन हो गई, थ्री बाय फोर को मैंने रिप्रेजेंट कर दिया। अलग अलग नंबर लाइन बनेगी हर अलग नंबर के लिए, क्लियर है। चलिए आगे ध्यान देते हैं, इसको हटा दे। माइनस फाइव बाय एट, देखो नंबर लाइन बनाओ, नंबर लाइन बना दी, ठीक है। अब दोनों तरफ एरो बनाना जरूरी है बच्चों, बहुत जरूरी है। अगर एरो नहीं बनाया तो ये नंबर लाइन नहीं कहलाएगी। एरो बना के ये पता चलता है कि नंबर लाइन को हम किसी भी डायरेक्शन में एक्सटेंड कर सकते हैं। ये हो गई तुम्हारी सारी पॉजिटिव वैल्यूज, ये हो गई सारी नेगेटिव वैल्यूज। क्योंकि दिया गया नंबर नेगेटिव साइन के साथ है, देखो नेगेटिव, नेगेटिव Rational Number है ये, तो नेगेटिव Rational Number है, इसका मतलब क्या, इसका मतलब माइनस फाइव बाय एट जीरो के उस साइड बनेगा, तो जीरो को हम थोड़ा इधर खिसका देते हैं और इस लाइन को खींच के हम लोग लेफ्ट हैंड साइड पे ले जाते हैं, ठीक है। ये लेफ्ट हैंड साइड पे ले गए। अब तुम्हारा यहां पे जो न्यूमरेटर है फाइव बाय एट, तो फाइव बाय एट मतलब फाइव भी तुम्हारा न्यूमरेटर छोटा है उसके डिनोमिनेटर से। देखो नेगेटिव साइन के लिए तो मैं पूरा नेगेटिव में आ गया, लेकिन सिर्फ फाइव बाय एट की बात कर रहा हूं, तो फाइव में न्यूमरेटर छोटा है, फाइव छोटा है उसके एट के मुकाबले, तो जीरो टू वन आप मार्किंग कर देंगे। इसके बाद क्या करना है, इसके बाद तुम्हें ये जीरो से लेके वन तक तुम्हें डिनोमिनेटर क्या दिया है एट, तो तुम्हें एट पार्ट्स में डिवाइड करना है। एक, दो, तीन, चार, पांच, छ, ठीक है, सात, आठ, ये आठ पार्ट्स में डिवाइड कर दिया मैंने। देखिएगा पहला यूनिट क्या है, one two three four five six seven eight, eight parts में डिवाइड कर दिया। और एट पार्ट्स में डिवाइड करने के बाद मैं यहाँ पे वन लिख देता हूं। तो ये जीरो टू वन वाला जो एरिया है इसको मैंने एट पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है आप लोगों के सामने, ये और ये, ठीक है। अब ध्यान दीजिएगा, मैं यहाँ पे ग्रीन कलर का यूज कर लेता हूं, ठीक है। ध्यान देना, पहला यूनिट क्या, जीरो टू पहला यूनिट, जीरो टू पहला यूनिट, ये है आपका कितना, क्या मैं इसको बोल सकता हूं, ये है माइनस वन बाय एट। ऐसे ही नेक्स्ट यूनिट कितना, ये है माइनस टू बाय एट। फिर नेक्स्ट कितना, ये है minus three by eight, minus four by eight, minus five by eight. तो आप देखेंगे कि फाइनली हमारी वैल्यू आई कौन सी, ये वाली, और ये कितनी है, इसको हम डिनोट कर देते हैं ए के साथ, ये हमें दिया है माइनस फाइव बाय एट। ये कितना होगा, minus six by eight, minus seven by eight, minus eight by eight. तो माइनस एट बाय एट मतलब वन, तो ये जीरो टू वन के अंदर आ रहा है minus five by eight negative side पे, ठीक है। ये देखो जीरो के नेगेटिव साइड पे, इस साइड आप चाहें तो यहाँ पे पॉजिटिव वन और पॉजिटिव टू भी बना के आना, क्योंकि इधर की नंबर लाइन भी हमें दिखानी है, उधर की भी दिखानी है, हमारा सारा काम उधर हो रहा है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे A is denoted, A is denoting what, minus five by eight. ये हमने नंबर लाइन पे दिखा दिया। क्लियर है बच्चों? तो आप थोड़ी सी डार्क पेंसिल, हल्की पेंसिल का यूज करना, मैंने यहाँ पे थोड़ा कलर्स का यूज कर लिया है, आपको वहां कलर्स का यूज नहीं करना, ठीक है। चलिए इसमें और है सब पार्ट देखिएगा। Draw the number line and represent the following rational number minus seven by four. Minus seven by four देखते ही नेगेटिव rational number दिख रहा है, और नेगेटिव rational number इसका मतलब सारा काम तुम्हारा लेफ्ट हैंड साइड पे होगा। ये मैंने बना दी नंबर लाइन, ठीक है। थोड़ा सा मैं जीरो को इधर ले लेता हूं और इधर वन और टू बना देता हूं, जिनका मुझे यूज अभी नहीं है, मेरा सारा काम लेफ्ट हैंड साइड पे होगा। अब दिया माइनस सेवन बाय फोर, यहां पे आप ध्यान से देखें तो सेवन और फोर का अगर मैं रिलेशन बताऊं तो न्यूमरेटर की वैल्यू बड़ी है उसके डिनोमिनेटर से।
तो जब भी ऐसा केस आए तो आप सिंपली वन वन सेंटीमीटर का गैप लेके one two three four five six seven eight nine, ध्यान देना, देखो जीरो टू वन मतलब पहला यूनिट में चलूंगा तो पहला यूनिट कितना होगा, पहला यूनिट जीरो के बाद होगा। क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं? मुझे क्योंकि डिनोट करना है माइनस सेवन बाय फोर को, तो नेगेटिव साइड में जो पहला पार्ट आएगा वो आएगा माइनस वन बाय फोर, जो दूसरा आएगा वो आएगा माइनस टू बाय फोर, तीसरा कितना आएगा माइनस थ्री बाय फोर, ऐसे ही minus five four by four. अब तुम लोग सोच रहे होगे sir minus four by four को क्या मैं वन लिख सकता हूं? लिख दो वन, ये लो, ठीक है। तो तुम्हें एक चीज यहां देखने को मिली कि जीरो टू वन के बीच में हमने चार टुकड़े किए हैं, फोर पार्ट्स किए हैं, one two three four, four parts किए क्योंकि डिनोमिनेटर फोर था। इसके आगे हमेशा ये वैल्यू माइनस वन से बड़ी होगी, ये माइनस वन आया यहां तक। अब इसके बाद जो नेक्स्ट वैल्यू होगी ये था माइनस फोर बाय फोर, ये आ जाएगा minus five by four, minus six by four और माइनस सेवन बाय फोर। तो ये जो वैल्यू है माइनस सेवन बाय फोर को डिनोट करेगी और माइनस सेवन बाय फोर के बाद जो नेक्स्ट नंबर आएगा वो आएगा माइनस एट बाय फोर, जिसको आप चाहते तो माइनस टू भी लिख सकते थे बच्चों, ये आपका हो जाता माइनस टू। तो माइनस वन और माइनस टू के बीच में जो चार टुकड़े हैं इसमें तुम्हारा आ रहा है माइनस सेवन बाय फोर। तो A is denoting what? Point A is denoting minus seven by four. Clear है? एट्थ क्लास में आप लोगों को ये चीज सिखाई जाएगी कि उसमें भी rational numbers Chapter है। एट्थ क्लास में तो पहले ही चैप्टर rational numbers है। तो rational numbers में आपको ये चीज सिखाई जाएगी कि जब भी न्यूमरेटर बड़ा हो डिनोमिनेटर से तो माइनस सेवन बाय फोर को मिक्स्ड फॉर्म में, मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज कर दो। फ्रैक्शन चैप्टर में हमने मिक्स्ड फ्रैक्शन पढ़ा था, तो माइनस सेवन बाय फोर को मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज कर दो। चलो अपन इस वीडियो में भी इस चीज को समझ लेते हैं। क्वेश्चन सॉल्व करते समय तुम्हें वो एट्थ क्लास का कंसेप्ट समझा देता हूं। वहां पे ये चीज सिखाई जाएगी कि माइनस सेवन बाय फोर को मिक्स्ड फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखो। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन के फॉर्म में जब आप लिखोगे तो ये क्या आएगा, ये आएगा तुम्हारा सात डिवाइडेड बाय चार, रफ में करके देखो, फोर टू टाइम्स एट होता है तो आप यहां पे लिख दो फोर वन टाइम्स फोर, सेवन में से फोर गए, सात में से चार गए तो बचा तीन रिमाइंडर। और मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए क्या मैं इसको ये बोल सकता हूं कि ये आएगा थ्री बाय फोर और फ्रंट में वन।
तो वन थ्री बाय फोर मतलब minus one three by four. अब एट्थ क्लास में ये चीज सिखाई जाती है कि आगे क्या लिखा है, मिक्स फ्रैक्शन में आगे क्या लिखा है, माइनस वन लिखा है ना, तो जीरो टू माइनस वन बना दो। उस समय नंबर लाइन कैसे बनती है ये भी देखो, सिंपल वो कहेंगे नंबर लाइन खींचो, इतनी खिचड़ी पकाने की जरूरत नहीं है। वो कहेंगे जीरो टू माइनस वन आ जाओ और यहां पे वन और टू आ जाओ। अब माइनस वन के बाद ये नंबर माइनस वन के बाद है थ्री बाय फोर, तो माइनस वन से बड़ा है, माइनस वन से बड़ा है तो हम जीरो से माइनस वन आ गए और माइनस वन से माइनस टू तक आप थोड़ी बड़ी स्पेस दे दो, ये दे दी माइनस वन से माइनस टू तक बड़ी स्पेस दे दी। अब वो कहेंगे इसको डिनोमिनेटर के बराबर डिवाइड कर दो, तो चार टुकड़ों में डिवाइड कर देना। दो मिनट, ठीक, चार टुकड़ों माइनस वन से माइनस टू तक, तो एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट और यहाँ पे चार पार्ट। तो देखो चार टुकड़ों में कुछ ये डिवाइड हो रहा है, ठीक है। अब ये चार टुकड़ों में वो तुमसे कहेंगे माइनस वन के बाद पहला पार्ट कितना है, ये है वन बाय फोर, ये है टू बाय फोर और ये वाला पार्ट है थ्री बाय फोर, ठीक है। तो माइनस वन तक आप आए, जीरो से माइनस वन तक आए, तो देखो जीरो से माइनस वन तक तो मैं पूरा ही आया हूं ना, ये जीरो से माइनस वन तक मैं पूरा ही आया हूं। माइनस वन के बाद देखो तीन टुकड़े, एक दो तीन, तो माइनस वन तक वो कह रहा है पूरा आओ, फिर इसके बाद तीन टुकड़े चलो, एक दो और तीन, तो ज्यादा खिचड़ी नहीं बनेगी, बहुत कम में काम हो जाएगा। तो ये चीज सिखाई जाती है एट्थ क्लास के अंदर, वहां पे भी rational numbers में नंबर लाइन है, वो कंसेप्ट मैंने आपको अभी सेवेंथ क्लास में दे दिया। क्लियर है बच्चों? चलो आगे ध्यान दीजिएगा। इसमें सेवन बाय एट, अब सेवन बाय एट को कैसे बनाओगे? ये पूरी एक नंबर लाइन बनाई, ये पॉजिटिव नंबर था तो जीरो को इधर लिख दिया, जीरो के इधर माइनस वन लिख दिया, ठीक है। एक डिजिट तो आपको दिखानी पड़ेगी जहां पे काम नहीं करना, सारा काम आपको इधर करना है। न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर से, तो यहां पे मैंने बना दिया वन। अब जीरो टू वन के बीच में पूरा काम होगा, न्यूमरेटर छोटा है डिनोमिनेटर से, ठीक है। तो जीरो से वन के बीच में आठ पार्ट, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ। तो जीरो से पहला पार्ट कितना होगा, ये होगा सर वन बाय एट। दूसरा पार्ट कितना होगा, ये होगा टू बाय एट।
three by eight, four by eight, five by eight, six by eight, seven by eight and eight by eight, इसलिए तो ये वन है और हमें क्या दिखाना था सेवन बाय एट, तो हम यहाँ जीरो से इस तरीके का ड्राइंग बनाएंगे, ठीक है। इस तरीके से हम चलने का तरीका बताएंगे कि पहले मैं यहां से यहां आया, फिर यहां से यहां गया, और आप देखेंगे सेवन बाय एट डिनोट हो रहा है। तो फाइनली सेवन बाय एट को नंबर लाइन पे कैसे डिनोट करना है ये मैंने आप लोगों को बता दिया। इसको आप लोग कंप्लीट कर, तो ये कंप्लीट कर लिया आपने, चलो अच्छा मैंने कंप्लीट नहीं किया था, इसको कंप्लीट कर लेते हैं। यहां से यहां आए, यहां से यहां आए और यहां से यहां आए। सेवन बाय एट यहां पे ऊपर अपन ने मार्किंग कर दी, इस पॉइंट को हमने ए लिख दिया। कुछ भी आप पॉइंट ले लो, पी ले लो, क्यू ले लो, यहाँ चलो मैं पी लिख देता हूं, ऐसा कुछ मन में अगर आपके आ रहा है डाउट तो P point is denoting what, ये आ जाएगा सेवन बाय एट। तो क्लियरली इस तरीके से नंबर लाइन बनेगी। यहां पे मेंशन करिएगा ये नेगेटिव साइड है, ये पॉजिटिव साइड है, एरोज बनाने जरूरी हैं बच्चों। तो ये है पूरा तरीका इसको सॉल्व करने का। हम देखते हैं आगे का क्वेश्चन, ये क्या था आगे का क्वेश्चन। चलो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोला है, क्वेश्चन नंबर फाइव में बोला है आपको ऑलरेडी एक नंबर लाइन दी है, इस नंबर लाइन के ऊपर कुछ इंटीजर्स दिखाए हुए हैं। आपको क्या करना है, आपको बताना है ए की वैल्यू क्या है, पी की वैल्यू क्या है, क्यू की क्या है, बी, ए और बी दिए, पॉइंट दिए हैं आपको, ए पॉइंट दिया है आपको, बी पॉइंट दिया है आपको, टी पॉइंट दिया है आपको, यू पॉइंट दिया है, आपको एस आर पी क्यू की वैल्यू बतानी है। तो चलिए बताइए, देखिएगा जीरो, जीरो के इधर पूरा पॉजिटिव साइड है, पॉजिटिव है ये पूरा पार्ट, तो ये तुम्हारा पॉजिटिव पार्ट है, और जीरो के इधर पूरा नेगेटिव पार्ट है। तो नंबर लाइन के ऊपर मैं पहले तो क्लियर कर देता हूं कि ये पॉजिटिव ये नेगेटिव, जीरो सेंटर में न्यूट्रल वैल्यू। अब जीरो से आप कंप्लीट वन आए, कंप्लीट टू गए, तो ये मैं कंप्लीट टू तो चला गया, ठीक है। टू के बाद मुझे पी की वैल्यू बतानी है और टू से लेके थ्री तक, ध्यान देना टू से लेके ये तो थ्री तक का पार्ट है, इसको कितने टुकड़ों में तोड़ा है, ये तीन टुकड़ों में टूटा हुआ है बेटा, एक पार्ट, फिर दो पार्ट और ये तीन पार्ट, टोटल थ्री पार्ट्स हैं। तो इसका मतलब टू से लेके थ्री तक का ये जो पूरा एक पार्ट है ये थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो आप क्योंकि जीरो से कंप्लीट टू तक आए तो मैंने लिख दिया एक कंप्लीट नंबर नेचुरल नंबर टू। उसके बाद मुझे पी की वैल्यू बतानी है, तो पी क्या डिनोट कर रहा है, पी डिनोट कर रहा है वन बाय थ्री को।
टू के बाद एक यूनिट, क्योंकि ये तीन पार्ट्स में था तो डिनोमिनेटर बताता है नंबर ऑफ पार्ट्स थ्री, ये बता दिया मैंने। तो टू वन बाय थ्री का मतलब क्या होता है, ये होता है सेवन बाय थ्री। तो that means P is denoting what, seven by three. आगे ध्यान देना, Q is denoting what, Q क्या डिनोट कर रहा है, Q भी कह रहा है कि जीरो से कंप्लीट टू आए, टू के बाद पॉइंट Q क्या होगा, ये होगा one by three, two by three, तो ये हो जाएगा टू बाय थ्री। देखो क्या होगा, सिक्स सेवन एट, तो eight by three. Seven by three के बाद नेक्स्ट वैल्यू क्या होगी, एट बाय थ्री, और ये क्या होगी, ये हो जाएगी इस हिसाब से नाइन बाय थ्री। तो नाइन बाय थ्री का मतलब होता है क्या, थ्री। तो ये इसलिए यहाँ पे इन्होंने क्वेश्चन में थ्री लिख के दिया है हमें। तो ये चीज मेरे ख्याल से आप लोगों को क्लियर है नंबर लाइन के ऊपर। इन्होंने हमें क्वेश्चन में यही बोला था, the points P Q R S T U A B are on the number line are such that T R is equals to R S is equals to S U and A P is equals to P Q. A P is equals to P Q equals to Q B. Name the rational numbers represented by P Q R S. तो P और Q हमने बता दिया है। अब हम इधर काम करते हैं R और S के लिए। ध्यान देना, जीरो से माइनस वन आए, जीरो से कंप्लीट एक नंबर आए हो, एक नेगेटिव इंटीजर आप आए हो जीरो से माइनस वन, तो जीरो से माइनस वन मतलब माइनस वन तक तो आप आए। उसके बाद ये जो आर और एस है ये माइनस वन और टू के बीच में है, इसका मतलब माइनस वन और टू वाला जो एरिया था तुमने उसको तीन टुकड़ों में तोड़ा है, एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट। टोटल यहाँ पे तीन पार्ट दिखेंगे आपको, एक पार्ट, फिर ये दो पार्ट और ये तीन पार्ट। इन तीन पार्ट में आर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, आर रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस वन के बाद व्हाट, ये रिप्रेजेंट कर रहा है वन बाय थ्री। डिनोमिनेटर क्या बता रहा है, नंबर ऑफ पार्ट्स आपने कितने किए, टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स किए थ्री। और न्यूमरेटर क्या बता रहा है, न्यूमरेटर बता रहा है आप कितने यूनिट मूव किए हो। तो आर पॉइंट बताने के लिए मैं पहले जीरो से माइनस वन तक आया, माइनस वन के बाद मैं सिर्फ एक यूनिट चलाऊं, तो वो एक यूनिट क्या था, वो था वन बाय थ्री। तो इसको अगर मिक्स्ड फ्रैक्शन को मैं फ्रैक्शन में चेंज करूंगा तो ये आ जाएगा क्या, three into one is three और three into one is three, three plus one is four, तो ये आ जाएगा माइनस फोर बाय थ्री। आपको ये चीज समझ आ रही है? तो माइनस फोर बाय थ्री आपका आंसर है। इसके बाद इसके बाद हमें क्या करना है, हमें एस की वैल्यू निकालनी है। तो एस की वैल्यू क्या आएगी, एस की वैल्यू बताइए। चलिए मैं बोर्ड रब कर देता हूं। एस की वैल्यू आप जीरो से माइनस वन आए और माइनस वन से आप फिर दो यूनिट मूव किए हो, तो इसका मतलब माइनस वन तक तो आप पूरे आए हो। उसके बाद दो यूनिट मतलब टू बाय थ्री, आउट ऑफ थ्री पार्ट्स आप लोग दो पार्ट्स का मूवमेंट कर रहे हो, दो यूनिट्स का मूवमेंट किया है आप लोगों ने, तो दो यूनिट का मूवमेंट क्या है, वो है टू बाय थ्री। इसका मतलब इसका आंसर कितना आएगा, ये आएगा थ्री प्लस टू मतलब minus five by three. Clear है बच्चों? तो ये आंसर है माइनस फाइव बाई थ्री, ये आंसर है minus four by three, P की वैल्यू है सेवन बाई थ्री एंड क्यू की वैल्यू है एट बाई थ्री। यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर फाइव एक्सरसाइज 1.1 का खत्म किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स भी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोल रहा है देखना, which of the following pairs represent the same rational number. कौन से इन दोनों में से ऐसे नंबर्स हैं जो सेम rational numbers को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मतलब माइनस सेवन बाई ट्वेंटी वन था और थ्री बाई नाइन दिया है। आप इनके डिनोमिनेटर को देखो, ट्वेंटी वन जो है ये कहीं ना कहीं नाइन का फैक्टर है, तो मतलब नाइन का फैक्टर है, नहीं नाइन का फैक्टर नहीं है, सॉरी, ट्वेंटी वन और नाइन ये दोनों थ्री के फैक्टर्स हैं, ठीक है। ये बना होगा थ्री इंटू सेवन और ये बना होगा थ्री इंटू थ्री नाइन से। तो हमें पूछा है कि कौन सा सेम rational number रिप्रेजेंट कर रहा है। चलो ठीक है, अगर सेम rational number देखना है तो देखो ये थी नेगेटिव वैल्यू और ये थी पॉजिटिव वैल्यू। तो पहली बात तो ये सेम rational number नहीं हो सकते भाई, ये नेगेटिव rational number है, ये पॉजिटिव rational number है, तो ये वाला पेयर तो तुम्हारा फेल हो गया, ठीक है। अब यहां पे आते हैं, ये नंबर है माइनस सिक्सटीन बाई ट्वेंटी और ये नंबर है ट्वेंटी बाय माइनस ट्वेंटी फाइव, दोनों नेगेटिव साइन है, ठीक है। तो दोनों नेगेटिव साइन है, इसका मतलब ये आ, नेगेटिव का ही है, मतलब कोई ना कोई नेगेटिव को रिप्रेजेंट कर रहा है, नेगेटिव rational number. इसको चेक करते हैं, देखो 16 बाई ट्वेंटी को अगर मैं माइनस सिक्सटीन बाई ट्वेंटी को इसके स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखूं तो ये क्या होगा, ये हो जाएगा तुम्हारा minus four upon five standard form में। भाई फोर इंटू फोर सिक्सटीन होता है, फोर इंटू फाइव ट्वेंटी होता है, फोर से फोर कट गया तो स्टैंडर्ड फॉर्म आएगा माइनस फोर बाय फाइव। इसको अगर मैं स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखूं तो ये दोनों फाइव के टेबल में आते हैं, five into four is twenty and five into five is twenty five, negative five नीचे आएगा। यहां पे ये नेगेटिव साइन ऊपर मूव कर जाएगा तो ये चीज हो जाएगी माइनस फोर और नीचे प्लस फाइव। तो देखो ये दोनों सिमिलर नंबर हैं, इसका मतलब माइनस सिक्सटीन बाई ट्वेंटी और ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फाइव ये दोनों इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है हम कहेंगे, तो ये represent the same rational number है। तो ये वाला रिप्रेजेंट कर रहा है सेम Rational Number को, और ये नहीं रिप्रेजेंट कर रहा है, ये तो पूरा नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, तो ये तो नहीं कर सकता। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखते हैं क्या इनका थर्ड पार्ट भी है हमारे पास। यस है। Minus two by minus three, देखो क्या दिया, minus two by minus three और ये टू बाय थ्री। अब आप देखते ही बोल रहे होगे सर ये भी रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, इसको भी हटाइए, ये रिप्रेजेंट कर रहा है, मैं यही बोलना चाह रहा हूं। देखो ऊपर नीचे नेगेटिव साइन है तो ये एक्चुअल में एक पॉजिटिव Rational Number है, ऊपर नीचे नेगेटिव साइन है तो ये कट हो जाएंगे, तो ये आएगा टू बाय थ्री और ये भी आएगा two by three. Theory lecture part one में मैंने इस चीज को समझाया है। नेगेटिव Rational Number हम कब बोलते हैं? नेगेटिव Rational Number हम तब बोलते हैं जैसे पिछले क्वेश्चन में दिया था। ये नेगेटिव Rational Number है, कोई भी एक टर्म ऊपर नीचे के कोई भी एक नंबर अगर नेगेटिव इंटीजर है तो ये पूरा फ्रैक्शन कोई एक होना चाहिए, पूरा फ्रैक्शन उस केस में नेगेटिव Rational Number कहलाएगा। बट ये जो केस तुम्हें इस क्वेश्चन में दिया है minus two by minus three and two by three, ये नेगेटिव Rational Number नहीं है, ये पॉजिटिव Rational Number है और two by three two by three को ही रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यस, ये पेयर जो है it is representing the same rational number. ऐसे ही minus three by five already अपने स्टैंडर्ड फॉर्म में है, लेकिन माइनस ट्वेल्व बाय ट्वेंटी को स्टैंडर्ड फॉर्म में अगर मैं कन्वर्ट करता हूं तो ये दोनों देखो टू के टेबल में आते हैं, तो ये हो जाएगा टू सिक्स टाइम्स और टू फोर टाइम्स। और थ्री के टेबल में देख लेते हैं, थ्री के टेबल में नहीं आते, फोर के टेबल में आते हैं। फोर के टेबल में देखना ये होगा माइनस थ्री अपॉन फाइव। जब इसको मैं ऊपर नीचे फोर से कटिंग करूंगा तो ये तुम्हारा आ जाएगा कितना, four three times twelve and four five times twenty. तो इसको कटिंग करने के बाद जो स्टैंडर्ड फॉर्म आएगा वो आएगा माइनस थ्री बाय फाइव, और ये तो ऑलरेडी माइनस थ्री बाय फाइव है, तो इसका मतलब क्या ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन थे। Minus three by five minus twelve by twenty ये इक्विवेलेंट फ्रैक्शन था, minus twelve by twenty minus three by five का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन था, तो they are representing the same rational number. Clear है बच्चों? तो इस तरह के कुछ क्वेश्चंस हैं जो वन मार्क्स में आपको देखने को मिल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा क्या है, rewrite the following rational numbers in the simplest form. Simplest form क्या है, माइनस एट बाय सिक्स बोला है, और सिंपलेस्ट मतलब स्टैंडर्ड फॉर्म। स्टैंडर्ड फॉर्म हम किसको बोलते हैं, जब ऊपर नीचे का जो एचसीएफ है वो HCF highest common factor one होना चाहिए। तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर वन, अब एट कैसे बना होगा, एट बना होगा तुम्हारा टू इंटू फोर के साथ, और सिक्स कैसे बना होगा, ये बना होगा टू इंटू थ्री के साथ, ऐसे ही बना होगा ना। ये नेगेटिव साइन यहाँ पे लगा हुआ है, तो देखो टू और टू ऊपर नीचे कॉमन है, तो इसका स्टैंडर्ड फॉर्म क्या आएगा, स्टैंडर्ड फॉर्म आएगा इसका माइनस फोर अपॉन थ्री।
ये इसका सिंपलेस्ट फॉर्म है जिसको हम स्टैंडर्ड फॉर्म हमने पार्ट वन में पढ़ा है, ठीक है। स्टैंडर्ड फॉर्म और सिंपलेस्ट फॉर्म एक ही चीज है। तो पहले थ्योरी लेक्चर को वॉच करिए, फिर न्यूमेरिकल्स पे आइएगा। ऐसे ही 25 बाय 45, 25 बाय 45 अगर मैं ध्यान से देखूं तो 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव होता है और 5 इंटू नाइन फोर्टी फाइव होता है। ऊपर नीचे कॉमन फैक्टर है, 5 एंड 5 कट कर दिया। क्या सिंपलेस्ट फॉर्म आया? ये आया फाइव बाय नाइन। तो 25 बाय 45 का सिंपलेस्ट फॉर्म है फाइव बाय नाइन। इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, ये तो पक्का है, ठीक है। इसके में एक थर्ड पार्ट और है। अब आप लोग काटिए minus forty four upon seventy two, क्या क्या कॉमन है ऊपर नीचे देखो, 44 4 के टेबल में आता है तो 4 इंटू इलेवन फोर्टी फोर होता है, ठीक है। और 72 जो है ये भी 4 के टेबल में आता है। देखो कहां पे 4 को जब आप 72 के फैक्टर्स निकालेंगे तो वहां पे 4 दिखेगा। सेवन, देखो देखो मैं करके दिखाता हूं 72 के मैंने फैक्टर्स कैसे निकाले। देखो 2 3 टाइम्स is 6 and 2 6 times is 12, फिर 2 1 टाइम्स इज 2 एंड 2 8 टाइम्स 16, मतलब 4 इंटू जब मैं 18 करूंगा ना तो ये 72 होता है। तो देखो ऊपर नीचे 4 है, ये काट दिया, तो वैल्यू कितनी आई, माइनस इलेवन बाई एटीन आई। क्लियर है? तो ये इसका सिंपलेस्ट फॉर्म है। ऐसे ही माइनस एट बाई टेन को देखते हैं, minus eight by ten simplest form निकल आया होगा अभी तक, तो इतना तो आप लोग समझ ही गए होंगे, कमेंट बॉक्स में बताइए जल्दी से। देखना दोनों में टू टू कॉमन दिख रहा है, तो ये है माइनस टू इंटू फोर और ये है टू इंटू फाइव। टू से टू कट गया, सिंपलेस्ट फॉर्म क्या आया, सिंपलेस्ट फॉर्म आया माइनस फोर बाय फाइव। ये है इसका सिंपलेस्ट फॉर्म, क्लियर है। तो क्वेश्चन नंबर सेवेंथ हमने यहाँ पे खत्म किया। क्वेश्चन नंबर एट्थ देखते हैं। ये एक filling in the blanks type का क्वेश्चन है। एक या दो क्वेश्चन यहां से आपको फिलिंग इन द ब्लैंक्स अगर एग्जाम में टेस्ट में पूछेंगे या एग्जाम में पूछेंगे तो आपको वहां पे ये क्वेश्चन मिल सकते हैं। क्या है ये क्वेश्चन? वो बोल रहा है कि माइनस फाइव बाय सेवन और टू बाय थ्री के बीच में एक बॉक्स बना हुआ है या कोई खाली जगह है, आप उसमें ग्रेटर देन, लेस देन या इक्वल टू क्या साइन लगाएंगे, मतलब इन दोनों के बीच में कंपैरिजन करना है, आपको बताना है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है या इक्वल है। तो ध्यान देना, ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है, देखते ही समझ आ जाएगा। नेगेटिव मतलब जीरो के उस साइड, मतलब सबसे छोटी वैल्यू, और जीरो के इस साइड पॉजिटिव वैल्यू मतलब ये बड़ी वैल्यू। तो देखो ये बड़े का साइन लगेगा, मुंह खुल जाएगा, जो बड़ा नंबर है उसकी तरफ मुंह खुलेगा, तो टू बाई थ्री की तरफ देखो खुला हुआ मुंह आया तो ये नंबर बड़ा है, अगर ये मुंह मैं उस साइड कर देता तो मैं कहता ये नंबर बड़ा है। तो ज्यादातर बच्चे यहाँ कंफ्यूज रहते हैं, सर ये काय का साइन है और ये काय का साइन है। इसको हम कहते हैं ग्रेटर देन का साइन, क्योंकि पहले वर्ड आता है ग्रेटर, और इसको हम कहते हैं लेस देन का साइन, क्योंकि बाद में वर्ड आता है लेस, ठीक है। लेकिन अभी इस केस में लेस देन का साइन मतलब minus five by seven is less than two by three, इस केस में हम ये बोलेंगे, ये है साइन। और इस केस में आगे का जो नंबर है वो ग्रेटर देन दिस नंबर आएगा। तो ये चीज है ग्रेटर देन और लेस देन में कंफ्यूजन मत पैदा करना अपने दिमाग में, क्लियर है। इसमें सेकंड देखते हैं माइनस फोर बाय फाइव और माइनस फाइव बाय सेवन। अब देखो दोनों नेगेटिव वैल्यूज हैं, तो कौन सा बड़ा कौन सा छोटा आप तब तक नहीं बोल पाएंगे जब तक आप इनके डिनोमिनेटर को कॉमन ना करो। तो फाइव और सेवन दोनों प्राइम को प्राइम नंबर्स हैं, तो फाइव एंड सेवन मतलब फाइव इंटू सेवन होता है थर्टी फाइव, मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो five into seven thirty five मतलब फाइव को थर्टी फाइव बनाओ। फ्रैक्शन चैप्टर में जिसने वो पूरी वीडियो देखी है वो इसको ओरली कर पा रहा होगा। ये seven into five thirty five, अब यहां पे ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी फाइव और यहां पे ये हो जाएगा five into seven thirty five था तो फोर इंटू सेवन मतलब माइनस ट्वेंटी एट। क्या बड़ा है, जो जीरो के पास में है वो बड़ा है, तो जीरो के पास में माइनस ट्वेंटी एट है या माइनस ट्वेंटी फाइव है? बड़ा नंबर देख के इसमें माइनस ट्वेंटी एट को मत मार्क कर देना, ये गलत हो जाएगा। जीरो के पास में जब मैं नंबर लाइन के इस साइड जाऊंगा, ये अगर जीरो है तो पहला नंबर जो पड़ेगा वो माइनस ट्वेंटी फाइव पड़ेगा और बाद का नंबर पड़ेगा माइनस ट्वेंटी एट। इसका मतलब जीरो से जितनी दूर लेफ्ट हैंड साइड पे वो छोटी वैल्यू, तो ये छोटी वैल्यू है, इसका मतलब ये बड़ी वैल्यू है, तो आपका जो साइन आएगा वो ऐसा आएगा। क्लियर है? ये लगा दिया sign. Minus twenty five by thirty five is greater than minus twenty eight by thirty five. यहाँ इसको ऐसा बोल लो, minus twenty eight by thirty five is less than minus twenty five by thirty five. इसमें और भी पार्ट्स हैं, उनको हम देख लेते हैं। जैसे कि थर्ड पार्ट दिया है, ये दिया है माइनस सेवन बाय एट और नेक्स्ट नंबर दिया है तुम्हें फोर्टीन बाय माइनस सिक्सटीन। देखो दोनों नेगेटिव इंटीजर्स हैं तो बड़ा क्या छोटा आप नहीं बता सकते। सबसे पहली बात तो साइन को ऊपर ले जाओ, तो ये है माइनस सेवन बाय एट और ये है माइनस फोर्टीन बाय सिक्सटीन। अब बड़ा क्या छोटा क्या तुम नहीं बता सकते। एट जो है, सिक्सटीन जो है वो एट का ही फैक्टर है। कैसे भाई साहब, टू इंटू एट होता है सिक्सटीन, तो हमने पढ़ा था एडिशन के समय क्या कि भाई इसको तुम सिक्सटीन कर सकते हो, एट को कैसे करोगे, एट को सिक्सटीन कर दो टू करके, टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ऊपर भी हो जाएगा, तो ये आ जाएगा फोर्टीन माइनस फोर्टीन बाई सिक्सटीन, तो माइनस सेवन बाई एट का जो फ्रैक्शन है वो बन गया माइनस फोर्टीन बाई सिक्सटीन, और यहाँ पे भी ये है माइनस फोर्टीन बाई सिक्सटीन। इसका मतलब ये दोनों इक्वल वैल्यूज हैं, तो इसका मतलब ये दोनों इक्वल हैं, साइन काय का आ रहा है, क्लियर है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं कंफ्यूज करने के लिए, आप कंफ्यूज मत होना। नेक्स्ट देखते हैं, माइनस एट बाय फाइव और माइनस सेवन बाय फोर, दोनों नेगेटिव इंटीजर हैं। फाइव और फोर को कॉमन करिए, ट्वेंटी बनाइए, five into four is twenty, ठीक है। तो फाइव को ट्वेंटी बना दो और फोर को भी ट्वेंटी बना दो। फोर को ट्वेंटी बनाने के लिए फाइव का मल्टीप्लाई किया होगा तो फाइव ऊपर भी मल्टीप्लाई होगा, ये आएगा माइनस थर्टी फाइव। और ऐसे ही फाइव इंटू फोर ट्वेंटी किया होगा तो एट इंटू फोर कर दो, एट इंटू फोर होता है four into eight is thirty two, तो माइनस थर्टी टू। अब कौन सा बड़ा है, जीरो के पास में लाई करेगा minus thirty two, minus thirty five दूर लाई करेगा, तो ये बड़ा है, ठीक है। तो यहां पे ग्रेटर देन का साइन आएगा, ये क्लियर है, मतलब इन दोनों में ग्रेटर देन का साइन आएगा। समझ आ गया कैसे सॉल्व करना है। इसमें देखते हैं क्या हमारे पास और क्वेश्चंस हैं। हाँ, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ भी है। क्या पूछा है, which is greater in each of the following, इसमें से बड़ा कौन सा है। तो टू बाय थ्री और five by two, fraction chapter में हमने ये चीज पढ़ा था कि फ्रैक्शंस में बड़ा और छोटा कैसे बताते हैं, ऐसे ही Rational Number में है कंसेप्ट। थ्री और टू देखते ही आंसर मत दे देना, पहले डिनोमिनेटर को कॉमन करो। तो ये थ्री और टू का एलसीएम लेंगे तो सिक्स आएगा, दैट मीन्स थ्री को सिक्स बनाओ, टू को सिक्स बनाओ, न्यूमरेटर देख के वैल्यू बता दो। थ्री को सिक्स बनाने के लिए ऊपर भी टू का मल्टीप्लीकेशन किया तो फोर बाय सिक्स फ्रैक्शन हो गया, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन। और यहाँ पे फाइव बाय टू, टू को सिक्स बनाने के लिए थ्री का मल्टीप्लाई किया तो ये हो गया fifteen by six. That means कौन सी वैल्यू बड़ी है, समझ आ रही है, दोनों पॉजिटिव थे तो फिफ्टीन बाय सिक्स बढ़ा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्या दिया है, minus five by six and minus four by three, दोनों नेगेटिव हैं, आंसर नहीं दे सकते आप। सबसे पहले डिनोमिनेटर को सेम करो, ये सिक्स है, इसके डिनोमिनेटर को हम सिक्स बना सकते हैं इंटू टू करके, तो इसको ऐसे ही रहने दो माइनस फाइव बाय सिक्स, और इसको सिक्स बना दो थ्री इंटू टू से, तो यहाँ पे भी टू का मल्टीप्लीकेशन हो जाएगा। जीरो के पास में लाई कर रहा है माइनस फाइव, तो ये बड़ा नंबर हुआ, तो साइन आएगा minus five by six is greater than minus four by three, ठीक है। इसमें एक और सब पार्ट है थर्ड वाला, ठीक है, नहीं ये क्वेश्चन नंबर टेंथ है, इसमें दो ही पार्ट्स थे। क्वेश्चन नंबर टेंथ देखिएगा, क्वेश्चन नंबर टेंथ में क्या दिया है, ये असेंडिंग ऑर्डर में रीअरेंज करना है। हमने पार्ट टू या पार्ट वन में अगर आप थ्योरी वॉच करेंगे तो पार्ट टू में हमने कवर किया है इसको कि असेंडिंग और डिसेंडिंग में कैसे जमाना है। अब असेंडिंग और डिसेंडिंग में कैसे जमाना है, अगर आपको जो भी नंबर दिए, देखो क्या नंबर दिए, minus three by five, minus two by five और दिया है माइनस वन बाय फाइव। सबके डिनोमिनेटर में फाइव है, कॉमन है, तो न्यूमरेटर को देखो, कंपेयर कर दो, जीरो के पास में क्या लाई कर रहा है, जीरो के पास में माइनस वन एल आ रहा है पहले, minus one, minus two, minus three. Ascending order का मतलब क्या होता है, असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है छोटे से बड़ा, डिसेंडिंग का मतलब होता है बड़े से छोटा। तो असेंडिंग मतलब छोटे से बड़ा, तो छोटे से बड़े की तरफ आप जब जाएंगे, असेंडिंग में जाएंगे, तो छोटे से बड़ा मतलब माइनस वन बाय फाइव पहले आएगा, फिर आएगा माइनस टू बाय फाइव, ठीक है, और फिर आएगा माइनस थ्री बाय फाइव। तो ये हो गया आपका असेंडिंग ऑर्डर, जमा दिया। ये मैंने सिर्फ न्यूमरेट डिनोमिनेटर्स देख के किया है ऐसा, तो आपको भी डिनोमिनेटर्स देख के आप कर सकते हो। बट सेकंड वाले पार्ट में अगर आप ध्यान से देखो तो आप नहीं बोल सकते कौन सा बड़ा कौन सा छोटा, आपको पहले इन सबके डिनोमिनेटर को सेम करना पड़ेगा। यहाँ पे पहला नंबर है माइनस वन बाय थ्री, ये नंबर है माइनस टू बाय नाइन और ये नंबर है माइनस फोर बाय थ्री। तो क्या करोगे बताओ, सबसे पहले आप एलसीएम लोगे, ठीक है, एलसीएम लोगे तो देखोगे नाइन ही आएगा एलसीएम। तो नाइन मतलब आपको इस थ्री को भी नाइन बनाना है, इस थ्री को भी नाइन बनाना है, ये नाइन को नहीं छेड़ना। तो ये हो जाएगा minus one upon three into three, नीचे इंटू थ्री किया तो ऊपर भी होगा, माइनस टू बाय नाइन को नहीं छेड़ना, इसको माइनस फोर बाय थ्री नीचे इंटू थ्री कर दिया, नाइन बनाना था तो ऊपर भी करना पड़ेगा, ये कर दिया। अब ये आ जाएगा माइनस थ्री बाय नाइन, ये है माइनस टू बाय नाइन, और ये वाला कितना आएगा, ये आएगा minus twelve by nine. Ascending order, ascending order में जमाना है, अब असेंडिंग में जमा दीजिए, छोटे से बड़ा। तो जीरो के पास में जो सबसे पहले लाई कर रहा है वो सबसे बड़ा नंबर है, और नेगेटिव मतलब जो जितनी दूर है जीरो से, जो जितनी दूर है वो सबसे छोटा नंबर है। तो असेंडिंग मतलब माइनस ट्वेल्व बाय नाइन पहले आएगा, ठीक है, फिर आएगा तुम्हारा माइनस थ्री बाय नाइन और उसके बाद आएगा minus two by nine. Clear है? अब असेंडिंग ऑर्डर में जमाना था किसको, जो दिया हुआ क्वेश्चन था इसको असेंडिंग में जमाना था। तो देखना minus twelve by nine minus four by three की वैल्यू थी, तो सबसे पहले माइनस फोर बाय थ्री आएगा कॉमा, फिर माइनस थ्री बाय नाइन सबसे पहली वैल्यू थी मतलब माइनस वन बाय थ्री आएगा, और जो बचा वो लास्ट में आएगा, तो ये था माइनस टू बाय नाइन।
असेंडिंग ऑर्डर, छोटे से बड़ा, तो छोटे से बड़ा मैंने जमा दिया। क्लियर है? ठीक है। इसका एक लास्ट पार्ट और है, वो देख लेते हैं। थर्ड पार्ट क्या दिया है, वो भी यही दिया है, क्या? Minus three by seven, minus three by two, minus three by four. ज्यादातर बच्चे यहाँ गलतियां करके आते हैं क्योंकि नेगेटिव साइड के नंबर्स हैं। नेगेटिव साइड पे बस तुम अपने ध्यान में रखना कि नंबर लाइन को अपने जहन में रखना। नंबर लाइन क्या है, जीरो से जितनी दूर लेफ्ट हैंड साइड पे वो सबसे छोटा नंबर, और जीरो से के जितने पास वो बड़ा नंबर। तो यहां पे ध्यान देना, तीनों नेगेटिव दिए हैं बट तीनों के डिनोमिनेटर डिफरेंट हैं। तो सेवन, टू और फोर का सबसे पहले तो आप रफ वर्क में एलसीएम निकालो, तो ये आ जाएगा कितना बोलिए, two into two four, four into seven is twenty eight. तो इनका एलसीएम आ गया ट्वेंटी एट, इसको भी ट्वेंटी एट बनाना है, इसको भी ट्वेंटी एट बनाना है और इसको भी ट्वेंटी एट बनाना है। सबसे पहले तो एलसीएम लेके आप एलसीएम देखेंगे और इनके डिनोमिनेटर को सेम बनाएंगे। रीअरेंजमेंट के केस में ये सब करना पड़ेगा। सेवन को ट्वेंटी एट बनाने के लिए फोर का मल्टीप्लीकेशन किया होगा, इसका मतलब ऊपर भी होगा, तो ये माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। टू को ट्वेंटी एट बनाने के लिए फोर्टीन का मल्टीप्लीकेशन किया होगा, तो फोर्टीन को आपको न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Fourteen into three, fourteen into three होता है ट्वेल्व, ट्वेल्व का कैरी वन मतलब फिफ्टी टू। ऐसे ही फोर को ट्वेंटी एट बनाने के लिए सेवन का मल्टीप्लीकेशन और सेवन थ्री के साथ मल्टीप्लाई होगा तो यहां आएगा ट्वेंटी वन। सबसे छोटा नंबर कौन सा, असेंडिंग ऑर्डर, छोटे से बड़ा, छोटे से बड़ा, सबसे छोटा नंबर कौन सा, जो जीरो से बहुत दूर है, मतलब minus fifty two by twenty eight. उसके बाद आप अगर जीरो की तरफ आएंगे तो पहले minus twenty one by twenty eight आएगा और फिर जीरो के पास मतलब सबसे बड़ा नंबर आएगा minus twelve by twenty eight. अब ये आंसर नहीं है, आंसर तुम्हें जमाना है ये वाला, इसको जमाना था असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में, असेंडिंग में। तो देखिएगा minus fifty two centre number की वैल्यू थी, तो ये पहला नंबर आएगा minus three by two comma, फिर उसके बाद नंबर है minus twenty one by twenty eight मतलब लास्ट नंबर, तो ये आएगा माइनस थ्री बाई फोर, ठीक है। तो माइनस थ्री बाई टू हो गया, माइनस थ्री बाई फोर हो गया, माइनस थ्री बाई सेवन, ये इधर आएगा बड़ा नंबर, तो ये हो गया। तो ये हमने असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज कर दिया। क्लियर है बच्चों? तो इस तरह के क्वेश्चंस हैं जो कि एक्सरसाइज 9.1 में है, जो कि आज हमने क्लियर किया, मतलब इस वीडियो के अंदर हमने क्लियर किया। आप लोग नेक्स्ट वीडियो वॉच करिए, उसमें NCERT का 9.2 कवर किया है अपन ने, ठीक है। तो magnetbrains कॉम पे आपको सारी वीडियोस किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक फ्री मिल रही हैं। ये प्रॉपर तरीके से अरेंज्ड हैं, आपको इसे प्लेलिस्ट में विजिट करना है और इसको फॉलो करना है, ठीक है। क्लियर है बच्चों? तो नेक्स्ट एक्सरसाइज में हमने बहुत अच्छे क्वेश्चंस को देखा है, आप उस वीडियो को वॉच करिए। Bye and take care.